पुलिस ने थाना नजीवबाद पुलिस ने थाना छेटिल गिराम खेरुललापुर उफशापुर में तीन दिन पूर्व एक तेहिस वर्षे युवक की छूरी मार कर की गई हत्या का खुलासा करता हुए एक आरोपी को ग्रफतार कर लिया गौर तलाबे की कि जून को फूल सिंग के पुत्र पैतिस वर्षे नमनीत की पेट में छूरी मार कर हत्या कर दी थी इस संबन में नमनीत के भाई सतेंद्र कुमार की तहरीर पर पुलिस ने गाउं के ही अंकुर पुत्र बाबुराम को नाम जद किया था मंगलवार को पुलिस ने अंकुर को बाबा ज्यान देव मंदर के निकट ग्राम पुर्षोत्मपुर को जाने वाली सलक से ग्रफतार कर लिया पुलिस ने अब्युक्त की निशाइन देही पर चूरी बरामत कर ली है बुद्वार को एसपी सिटी लक्षमी निवास मिश्र ने पुलिस लाइन में प्रेस वारता करते हुए बताया कि हत्ते की वज़ा नमनीत के भाई सतेंदर कुमार का अंकुर के साथ पेचिंग बालू की बुरी लगाने को लेकर काहसुनी हो गई थी जिसके बाद अंकुर उसके साथ डंडे से मार पीट करने लगा जिसको बचाने आए नमनीत सतेंदर का बेटा अतुल वे मुकुल भी आ गए इसी दोरान अंकुल ने नमनीत के पेट में चूरी मार दी और अतुल और मुकुल को गाहल कर दिया और फरार हो गया अब जो ब्लासा किया गया यार चा मामना है यह बारू की बोली नदी के किनारे लगाने को ले करके बेवाद हुआ था इसमें मार पीट भी और चाकू माने से एक लिट की मुक्च हो गया थी आज अभ्यूद को ग्रासतार किया गया है इसमें बैढाने कर वही बोली की जा नदी के किनारे कटान हुआ था उसमें रेका के थेट काम कराया रहा था बालू की बोली लगवाई जा रहे थी इसकी को ले करके आपस में इनका विवाद हुआ था मार्टि की